नमश्कार दोस्तों पात्वेंटर पर आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज के सेशन में हुम डिस्कस करने वाले हैं अक्टरस तुनीशा शर्मा के सुसाइड केस के बारे में और साथ में आत्मात्या के लिए उकसाना या अबेटमेंटर स्यूसाइड के जो चार्जिस होते हैं उनको साबित करना इतना मुश्किल क्यों होता है क्या उसके पीछे कारण है इन सब चीजों के बारे में बात करेंगे साथ में ये भी जानने का प्रयास करेंगे कुछ और केसिस का एक्जामपल भी लेंगे जहां पर इस तरह के केसिस को इवेंचली खारिज कर दिया जाता है रद कर दिया जाता है क्यों ऐसा होता है अबेटमेंटर स्यूसाइड डेफिनेशन क्या हुई इसकी या कोर्ट ने इसके बारे में क्या-क्या अब्सरवेशन दी है उन सभी चीज़ों को आज हम डीटेल में पढने वाले हैं बट बिफोर मुइंग फ़रवड चली पहले हैट लाइन देख लेते हैं तो इसकी में एवान मिलेट हाँ तो निशा शर्मा स्यूसाइड केस क्यों इतना मुश्किल होता है इसको प्रूव करना इसके बारे में डीटेल से पढने से पहले आप मुझे फॉलो कर सकते हैं दोनों टेलिग्राम चानल्स पर दोस्तों फॉर आल मैं क्लास अब्डेट शीडियूस औन पीडियूस अनक आद्मी याप पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मैं सभी स्पेशल क्लास अन प्लस कोर्स के लिए इंडूल करने के लिए आपको सिर्फ मेरा कोड यूज करना होता है ंडी लाइफ 10 चली पहले न्यूस देख लेते हैं तो मीरा भयंदर वसई विरार MBBV पुलिस ने संडे को अरेस्ट किया है टेलिविजन आक्टर शैजान खान को for the suicide office co-actor तुनिशा शर्मा तुनिशा शर्मा की आत्महत्या कि अन पर लगे हैं कि उन्हें उकसाया उनको आत्महत्या करने के लिए जिनके साथ उनका ब्रेक अप हो गया था दो हफते पहले F.I.E.R. जो रेइस्टर की गई है लोकल पुलिस के द्वारा वो बेस्ट है उन्दर स्टेटमें गिवन बाई तुनिशा जिन्होंने ये का है कि उनकी बेटी ने suicide किया क्योंकि खान ने दो हफते पहले उनके साथ ब्रेक अप कर लिया था साथ में उन्हें ये भी कहा कि खान ने प्रॉमिस किया था कि वो तुनिशा से शादी करेंगे और एक रिष्टा उन्हें उन्हें तुनिशा के साथ रखा साथ में उसी समय पे he was also involved with some other girl this is not very relevant for us यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि soon after registering the FIR the police arrested Khan on the charges of abattment to suicide आत्मत्य के लिए उकसाने के आरोपन पर लगे और उनको चार दिन की पुलिस हिरासप में custody में भेज दिया गया है यहाँ मैं आपको बता दूँ कि जब abattment to suicide के charges लगते हैं suicide cases में तो पुलिस बहुत जल्दबाजी नहीं करती है arrest करने में क्यूं? for the simple reason कि इसको प्रूव करना काफी मुश्किल होता है ठीक है इसका जो हम एक तरह से कह सकते हैं हम अगर NCRB के डेटा को देखें 2021 के National Crime and Records Bureau के डेटा कहते हैं कि conviction rate जो है न इस इस तरह की cases में इस तरह की cases में इस तरह की cases में जिसमें आरोप लगता है किसी पर की इसने उकसायज इसके वज़ेसे व्यक्ती ने आत्महत्या की है ऐसे cases में conviction rate जहां पर महिलाय विक्टेम है केवल 20% है तो यह प्रूव करना क्योंकि जहां पर मैं आपको बताओ कि कोर्ट ने भी रेपिटेडली मेंशन किया है कि देर मस्ट भी मेंजरीया मेंजरीया का मतलब हो हागी एक इंटेंशन होनी चाहिए किसी व्यक्ती के इंटेंशन है कि वो जो परसन कमिट कर रहा है सुशाइड उसको ड्राइव कर इसुशाइड करने के लिए मतलब उसको उकसा इस तरह से रहे किसी इंटेंशन के तहत उकसाया जा रहा है कि वो ऐसा कर ले तो मेंजरीया का होना जरूरी है किसी भी ऐसे व्यक्ती के अंदर या उसने ऐसा किया है जिस पर ये चाजज लगे है with the offense of abattment to suicide apart from other conditions बाकी conditions के साथ-साथ कि उसने जान बूज कर intentionally किसी व्यक्ती को उकसाया है सुशाइड करने के लिए ठीक है ये होना जरूरी है साथ में कोट ने ये भी mention किया है कि जो भी accused है जो भी आरोपी है with section 306 के charges section 306 क्या है ये IPC की धारा है जो deal करती है abattment to suicide से यानि आत्म हत्या के लिए उकसाने के charges लगते है 306 के अंतर तो ऐसे में किस वज़द कब कहा जाएगा कि ये abattment to suicide है under 306 जब जिस व्यक्ती ने आत्म हत्या करी है उसके पास उसके अलावा कोई और विकल्प था ही नहीं इस तरह से उसको खसाया गया है तब ये धारा लगते हैं ये charges लगते हैं बेसिकलिए इस धारा के अंडर ठीक है यहाँ पर मैं आपको बता दू कि Supreme Court के एक landmark judgment M. Mohan versus State Supreme Court ने 2011 में ये observe किया था in these cases कि जो intention है ना जो प्रवोक करने की जब कोई व्यक्ति उकसा रहा है तो उकसाने के लिए एक तो इच्छा intention हो नीचे प्रवोक करने की वो जान बूच के प्रवोक कर रहा है जानते बूचते प्रवोक कर रहा है पहली चीज भढ़का रहा है या उसने भड़काया हो जान बूज कर या फिर उसने encourage किया हो ऐसा करने के लिए उस victim को तब हम appointment to suicide कहेंगे यहाँ पर Supreme Court ने आगे clarify किया कि हर व्यक्ति की जो suicidability है का pattern जो है आत्मत्य का जो pattern है वो अलग होगा दूसरे लोगों से इसी तरह हर व्यक्ति का अपना आइडिया है self-esteem का, self-respect का suppose कीजे किसी ने उकसाया self-esteem होई, self-respect होई but यह बहुत subjective है हर व्यक्ति का अपना एक आइडिया है self-respect का, self-esteem का ठीक है तो यहाँ Supreme Court ने आगे कहा कि बहुत ही मुश्किल है इस तरह के cases में एक straight jacket formula लगाना इस तरह के cases को deal करते हुए इसी लिए हर case जो भी decide किया जाएगा उसको on the basis of its own facts and circumstances decide किया जाएगा उसके अपने facts and circumstances के आधार पर ही उसको decide किया जाना चाहिए इसके आगे बहुत सारे recent court orders है जहाँ पर court ने समय समय पर ये कहा है clarify किया है कि इस तरह के cases में कुछ चीजें हैं जो पता होनी चीए जैसे की the need for facilitating suicide कि facilitate तो नहीं की गई है suicide व्यक्ति के दुआरा या तो उसने intention है provoke किया और साथ में facilitate भी किया है कुछ important चीजे है समझने के कोशिच कीजेगा पहली है provoke किया गया है जान बूच कर facilitate की गई है suicide उसको उसकी तरफ और धकेला गया है ठीक है न? correct तीसरा है कि विक्टिम के पास कोई और रास्ता ही नहीं बचा बट्टू कमेट suicide ये combination होगा तब ही वाना जाएगा बैट्मेंटी suicide यहां पर ठीक है for anyone to be charged by it even if that person has been named in the suicide note by the disease मतलब अगर facilitating suicide की कोई दिख नहीं रा कि suicide facilitate की गई है आरोपी के द्वारा चाहे उसका नाम भी क्यों ना दिया गया हो suicide note में suicide note में victim ने नाम दिया है किसी का लेकिन आरोपी ने कुछ भी ऐसा नहीं किया जिससे suicide facilitate हो तो उसको आरोपी नहीं माना जा सकता उस पर ये charges नहीं लगेंगे simple ठीक है इसी महीने 39-49 साल के व्यक्ति को एक आदमी को acquit करते हुए जिस पर आरोप था committing his wife suicide कि उसने अपनी wife को उकसाया था suicide करने के लिए 2015 में Session Court ने observe कि माना कि husband हरेस्ट कर रहा था अपनी wife को under the influence of alcohol बट इससे कहीं भी established नहीं होता है कि उसने अपनी wife को उकसाया या फिर उसने कुछ ऐसा किया कि उसने suicide facilitate की बेसिकली ठीक है ना उसको facility प्रोवाइड की suicide करने के लिए ऐसा उसने नहीं किया है तो उसको इस आधार पर छोड़ दिया गया नारोपों के बाद जो allegations थी जो आरोप थे वो ये थे कि husband ड्रिंक करता था उसके अधनी wife को पीटता था जिसके वज़े से wife ने suicide commit किया तो court ने यहाँ पर ये clarify किया कि ये बिल्कुल भी ये बात प्रूव नहीं करता कि wife के पास कोई और option बचा ही नहीं था बट्टू कमिट suicide ठीक है चलिए एक IPS officer ने इस संबंद में क्या कहा हुनोंने कहा कि section 306 appointment to suicide IPC में जो दिया गया है उसको prove करना बहुत ही difficult है ठीक है ये बताना की व्यक्ति नहीं ऐसा किया है साथ में ये देखना कि भाई जो victim है जो person है उसके पास कोई और रास्ता ही नहीं बचा था बट्टू commit suicide and साथ-साथ ये prove करना कि काफी कठन हो जाता है आगे इनका कहना यह है कि कई बर ऐसा होता है कि जब कोई family अपने किसी family member को खो देती है because of suicide आत्महत्या की वज़े से तो वो गुसे में आके इस तरह के allegations लगाते है इस तरह के of course लगाये जाते हैं कहा जाता है कि इस फलावक्त व्यक्ति की वज़े से इस की इस हरकत की वज़े से उनके family member ने suicide कर लिया तो ऐसे में F.I.R. दर्ज की जाती है लेकिन अधिकतर वो F.I.R. situation को complaint जो है situation को defuse करने के लिए की जाती है उससे में एगेंस्ट कुछ examples भी है जो celebrities रहे हैं जो काफी साथ चर्चाओं में रहें जैसे की September 2017 में करन जोजफ जो की musician थे उन्होंने कहा जा रहा है कि वो उन्होंने जंप कर लिया था अपने एक दोस्त जो की music producer भी है रिशीर शाह के 13th floor जो की बांद्रा में रहते थे तो जोजफ के family members ने आरोप लगाया शाह पर की उन्होंने उक्साया suicide करने के लिए करन को बाद में फरवरी 2022 में ये case बंद कर दिया गया क्योंकि evidence नहीं थे ये करने के लिए abitment of suicide था इसी तरह से जुलाई 2020 में बिहार पुलिस ने FIR रिजिस्टर की थी अगेंस्ट आक्ट्रस रिया चक्रवर्थी her family and some other people also क्या आरोप लगाया गया था क्या charges थे abitment to suicide कि उन्होंने भी तुशान सिक राजपूत को उक्साया suicide करने के लिए तुशान सिक राजपूत ने suicide आत्महत्या कर ले थी जून 2020 में उसके बाद ये case CBI को transfer कर दिया लेकिन अभी तक भी CBI ने कोई भी ऐसा evidence mention नहीं किया है जहां पर ये charges प्रूव होते हों अगेंस्ट रिया चक्रवर्थी और her family और the people जिन पर यारोप लगे है चली abitment of suicide actually होता क्या है तो इसको समझ लेते हैं इसके definition को समझ लेते हैं Indian Penal Code 1860 में abitment of suicide एक punishable offense बनाया गया section 306 जो है IPC का वो prescribe करता है या तो jail jail term up to 10 years 10 साल तक की सजा हो सकती है fine हो सकता है या फिर डोनों ही हो सकते है इसका जो आरोप है उसके बाद अगर punishment की बाद हम करें इस offense में तो क्या कहता है इए if any person commit suicide अगर कोई व्यक्ती suicide commit करता है तो जिसने भी उसको उकसाया है ऐसा करने के लिए उसको punish किया जाएगा jail imprisonment हो सकता है of either term which may extend to 10 years up to 10 years 10 साल तक की सजा हो सकती है या फिर उसको fine लग सकता है ऐसा section 306 बोलता है generally जो fine है वो किसको दिया जाता है किनको दिया जाता है जो भी family member है disease के उसको यह fine दिया जाता है यहाँ पर IPC ने एक separate chapter बनाया है मतलब है IPC में separate chapter है on abattment and describes उकसाने पर और describe करता है who is an abattor under section 108 कौन abattor होगा किसने उकसाया है यह section 108 के अंडर अलग से describe किया हुए abattment को अगर हम define करें तो इसमें होता है instigate करना किसी को engage करना किसी conspiracy में या फिर assist करना in committing the offense facilitate करना ठीक है तब कहेंगे कि उकसाया जा रहा है इस definition के अंडर now section 306 जो है जो जिसका maximum sentence 10 years है up to 10 years तक की सजा है यह basically पहली बार यूज हुआ था to act against sati sati prathah के विरुद as per थाकोरे नीतावेन वर्से स्टेट अफ गुजरात order of February 2017 इसमें क्या अगा गया है कि बहुत सारे early cases जो थे चिता पर बठाकर sati कर दिया जाता था तो यह तरह से अबेटमेंट था उसको force किया जा रहा है facilitate किया जा रहा है ऐसा करने के लिए तो ऐसे cases में इस तरह के cases में यह अबेटमेंट to suicide के charges लगे थे ठीक है चलिए अबेटमेंट to suicide के बात करें अगा हम अबेटमेंट to suicide cases के बारे में percentage की बात करें तो as per the data, total 9,371 cases of abattment to suicide were registered across the country पूरे देश में 2021 में ठीक है, which forms 3.3%, 3% का share है इस in cases का of the total crime cases जो register की गए हैं पूरे देश में हमारे यहां यहां पर महराश्ट्रा में सबसे जादा cases है इस तरह के under abattment to suicide section 305-306 2021 कि के अगर हम बात करें जिसमें 1462 cases अकेले महराश्ट्र से हैं जो register की गए है now in case of abattment to suicide of women महिलाओं के अगर हम बात करें जिसमें महिलाओं को उक्साया गया ऐसा करने के लिए इस तरह की cases भी register के गए है देश में और जो conviction percentage है in cases का वो 20% है 2021 के अंकडों के हिसाब से which is low काफी जादा कम है भारत की general poor conviction rate को देखते हुए भी उससे भी काफी कम है ठीक है उसके पीछे का reasons मुझे लगता है आपको समझ में आ गए होंगे क्योंकि आरोप सिद्ध करना काफी मुश्किल है when it comes to abitment to suicide charges आपको क्या लगता है जरूर मुझे comment section बताइएगा दोस्तों unacademy को subscribe करने के लिए आप मेरा code यूज कर सकते हैं ndlife10 for your plus iconic combo subscriptions batches शुरू हो चुके है go and roll now with my code जहां पर top educators आपको पढ़ाएंगे test series included होंगे इन batches में CSAT की भी तयारी कर सकते हैं आप आपको सिर्फ मेरा code यूज करना ndlife10 और आप CSAT के batch से भी जुड़ सकते हैं loan facilities also available EMI का option available है बहुत ही nominal price पर आपको test series मिल रही है with my code ndlife10 बहुत ही nominal price लगेगा और 55,000 टेस्ट आप यहां पर attempt कर सकते हैं और देख सकते हैं आपकी तयारी कैसी चल रही है Mission IRMS अगर हम बात करें तो यहां पर UPSC और GATE के top educators साथ में मिलकर आपको पढ़ाने वाले हैं आपको IRMS crack करने में मदद करने के लिए last mile which is free interview guidance program इसमें भी आप इन्रोल कर सकते हैं आपनी interview को यहारी को और जाधा मजबूत करने के लिए so that is it from my side I hope you like this session do not forget to like, share and subscribe to the channel also hit the bell icon so that you get notifications about the latest updates thank you so much God bless take care